हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको सोमवार का महा उपाय बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा की जाती है। शिव जी का अभिषेक किया जाता है। गाय के दूध से शिव जी का अभिषेक करना चाहिए। पंचामृत से भगवान शिव जी का अभिषेक किया जाता है। इससे महाकाल प्रसन्न होकर के हमारी सभी मनोकामना पूरी करते हैं। सोमवार के दिन भगवान शिव जी की पूजा करने से कुंडली के सारे दोष दूर हो जाते हैं। महाकाल प्रसन्न होकर के पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं, सफलता का आशीर्वाद देते हैं और इंसान हर प्रकार के कार्यों में, हर प्रकार के उलझनों से दूर हो जाता है, हर प्रकार के कार्यों में सफलताएँ प्राप्त करता है। सोमवार के दिन अगर मासिक शिवरात्रि भी हो, जो महीने की शिवरात्रि पड़ती है, अगर उस दिन सोमवार पड़ता है तो ये महाशुभ संयोग बन माना जाता है। दो शुभ संयोग बनते हैं, एक तो सोमवार का, एक मासिक शिवरात्रि का। प्रत्येक सोमवार को भगवान शिव जी का अभिषेक करें और बेलपत्र भगवान शिव को अर्पण करें। सोमवार के दिन भाँग की जो हरी पत्तियाँ होती हैं, वह ला करके शिवलिंग पर अर्पण करनी चाहिए। सोमवार के दिन तीन प्रकार के पुष्प, पीले, सफ़ेद और लाल, भगवान शिव को अर्पण करने चाहिए। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। भस्मी भगवान को विशेष प्रिय है और भस्मी भगवान को ज़रूर चढ़ानी चाहिए। अगर आप मासिक शिवरात्रि पर कर रही हैं, प्रदोष व्रत पर कर रहे हैं, उस दिन सोमवार पड़ जाता है तो शाम के समय, शाम के समय गाय का घी और शक्कर, ध्यान देना, गाय का घी और शक्कर, इन दोनों को मिक्स करके भगवान को अर्पण करें। बेलपत्र चढ़ा दें, आप उसके बाद में नैवेद्य के रूप में यह चीज़ें चढ़ा दें और खीर के प्रसाद में, खीर का जो प्रसाद बना है उसमें गाय का घी डाल के भगवान को भोग लगा दें और भगवान के सामने चौमुखी दीपक आपको जला देना है। चौमुखी दीपक तो आपको प्रत्येक सोमवार को जलाना है। सोमवार की पूजा कर लें, चौमुखी दीपक जला दें और प्रदोष काल में भी आप मासिक शिवरात्रि हो, प्रदोष काल हो, सोमवार के दिन पड़ता है तो आप चौमुखी दीपक ज़रूर जलाएँ। फिर देखना कितनी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होती है। भगवान को चावल विशेष प्रिय हैं तो चावल भी चढ़ाने चाहिए, पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि और मीन राशि, ये राशियाँ भी यदि भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। इनका योग बहुत ही अच्छा है। वीडियो शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।